इस हफ्ते Release हुई है jhanvi kapoor और varun dhavan स्टारिंग film bawaal। लेकिन इस film को आगे चलकर जाना जाएगा नितेश तिवारी की film के रूप में, क्योंकि ऐसे तो jhanvi kapoor और varun dhavan ने कई सारी फिल्मों में काम किया है, लेकिन नितेश तिवारी की फिल्में उनके हिसाब से जानी जाती है, ना कि उनके स्टार्स के नाम से। नितेश तिवारी जिन्होंने चिल्लर पार्टी, दंगल, छिछोरे जैसी फिल्में बनाई, वो अब bawaal लेकर आए हैं। bawaal film की कहानी जब शुरू होती है तो लगता है कि ये कहानी varun dhavan के बारे में है। थोड़ी और आगे जब कहानी बढ़ती है तो लगता है ये कहानी jhanvi kapoor के बारे में है, लेकिन जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है तो लगता है कि ये कहानी तो आपके हमारे बारे में भी हो सकती है। नितेश तिवारी अपनी कहानियों को कुछ इस तरीके से कहते हैं, थोड़ा हिस्ट्री से जोड़कर जो कुछ पास्ट में हुआ है उससे हमें कैसे सीख लेनी चाहिए, इन सारी चीज़ों के बारे में ये कहानी है। नितेश तिवारी एक ऐसे डायरेक्टर हैं जो कहानी स्क्रीन पर चल रही होती है सिर्फ वो नहीं दिखाते हैं, बल्कि अपनी कहानी से ऐसा कुछ कह जाते हैं जो कहीं ना कहीं अंदर से आपको भी बदलने की ताकत रखती है। ऐसा ही कुछ bawaal में है। varun dhavan और jhanvi kapoor को लेकर कह सकते हैं कि ये बेस्ट film है इन दोनों एक्टर्स की भी। अब तक jhanvi kapoor ने इंडस्ट्री में कई सारी फिल्में की है, लेकिन पिछले कुछ समय से जाह्नवी ने अपना फिल्मों का जो टोन बदला है वो एकदम सही दिशा में जा रहा है, ये कहना गलत नहीं होगा। और बात करें varun dhavan की, तो varun dhavan की हमेशा ओवर एक्टिंग ही पॉइंट आउट होती है और इस ओवर एक्टिंग को नितेश तिवारी ने bawaal में बहुत ही शानदार तरीके से इस्तेमाल किया है। बॉलीवुड इंडस्ट्री में इस film को देखने के बाद लगता है कि अगर कहानी में कंटेंट है तो फिर चाहे ott हो या थिएटर्स हो, ये कहानी लोगों को पसंद आएगी। कैसे कैरेक्टर को बिल्डअप किया जाता है, कैसे कहानी को आगे बढ़ाया जाता है, कैसे कैरेक्टर के परतें कहानी के बढ़ने के साथ खुलती नजर आती है, ये सब कुछ bawaal में है। ये film लोगों को पसंद आएगी सिर्फ इसलिए क्योंकि ये film बनाई है एक ऐसे डायरेक्टर ने जिसे वाकई में film मेकिंग की नॉलेज है।